हेलो दोस्तों, bams notes simplified में आप सभी का एक और बार स्वागत है। और आप अगर यहाँ पर नए हैं तो मेरा नाम डॉक्टर अपूर्वा है और इस चैनल पर हम bams syllabus से रिलेटेड सारे टॉपिक्स के ऊपर लेक्चर्स देखते हैं और उसके नोट्स भी देखते हैं। तो आज हम तिस्रेषणीय अध्याय का ही नेक्स्ट पार्ट देखेंगे। इसके पहले के वीडियो में हमने इसका फर्स्ट पार्ट देखा है, कुछ पार्ट हमने उसमें कवर किया था, तो उसका लिंक भी मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं। ऊपर आई बटन में भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो अब इसके आगे का पार्ट हम देखते हैं। इस वीडियो को, इस चैप्टर को पूरा एक वीडियो में कवर करना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि काफ़ी लेंथी चैप्टर है और काफ़ी बोरिंग सा भी हो जाता है अगर इन सब चीज़ों में आपको इंटरेस्ट नहीं है तो, जो कुछ भी चैप्टर में कवर किए गए हैं, तो इसलिए इसको पार्ट पार्ट में हमने कवर किया है। नेक्स्ट पार्ट होपफुली शायद इसका लास्ट पार्ट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो में क्या है। तो अभी यहाँ पर चतुर्विध परीक्षा के बारे में बताया है। तो चतुर्विध परीक्षा यानी कि four fold method of test और इन्वेस्टिगेशन। तो वो क्या है, चार परीक्षा है वो यहाँ पे हम देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर एक श्लोक दिया है, विविधमेव खलु सर्वं सच्चा सच्च तस्य चतुर्विधा परीक्षा आप्तोपदेशः प्रत्यक्षम अनुमान युक्तिश्चेति। तो अभी यहाँ पर जो वर्ड आया है सच्चा सच्च, उसका संधि विग्रह आप करते हैं तो वो होता है सच्च असच्च। तो इनका कहना है कि संसार के सभी पदार्थ जो भी सत्य हैं और असत है, इनकी परीक्षा इन चार प्रकारों से होती है। तो चार प्रकार कौन से हैं वो? चार तरह के प्रमाण हैं। ये प्रमाण हैं आप्तोपदेश, प्रत्यक्ष, अनुमान और युक्ति। तो इन चार तरह के प्रमाणों से ही सत और असत जो भी सारे पदार्थ हैं इन सब की परीक्षा इन्हीं से ही होती है। तो प्रमाणों को लेकर भी अलग अलग शास्त्रकारों के अलग शास्त्रकारों के अलग अलग मत हैं, अलग अलग दृष्टिकोण है, व्यू पॉइंट्स हैं। तो नैयायिकों ने देखिए प्रत्यक्ष, उपमान और शब्द, ये तीन प्रकार के प्रमाण माने हैं। वेदांती जो है या जिन्हें हम मीमांसक कहते हैं, उन्होंने इन चारों को यानी आप्तोपदेश, प्रत्यक्ष, अनुमान और युक्ति के साथ में अनुपलब्धि और अर्थापत्ति, ये दो को भी माना है। और सांख्य जो है उन्होंने प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द प्रमाण। तो इस तरह से अलग अलग शास्त्रकारों ने भी अलग अलग तरह के प्रमाण माने हैं। तो ये कई बार एमसीक्यूज़ के लिए आ जाता है कि नैयायिकों ने कौन से प्रमाण माने, सांख्य ने कौन से प्रमाण माने हैं, इस तरह से। तो ये थोड़ा एमसीक्यूज़ के लिए आप देख लीजिए। अब ये सच असच यानी सत पदार्थ असत पदार्थ क्या है वो हम देखते हैं। तो गीता में श्री कृष्ण ने कहा है ना असतो विद्यते भावो ना भावो विद्यते सतः। इसका मतलब असत वस्तु का अस्तित्व ही नहीं होता और सद्वस्तु का कभी अभाव नहीं होता। तो यही दृष्टिकोण महर्षि आत्रेय का भी है। दूसरे शब्दों में उनका कहना है कि सत ही भाव है और असत जो है अभाव है। तो भाव का आ, कभी भी अभाव नहीं हो सकता, वो भाव है, वो सद्वस्तु है, उसका कभी भी अभाव नहीं हो सकता और असत जो है उसका कभी अस्तित्व नहीं होता। यही गीता में भी कहा है और यही आचार्य महर्षि आत्रेय का भी मानना है। अब इस इसी के बारे में और थोड़ा डिटेल में देखते हैं। तो सत क्या होते हैं? सत पदार्थ वो होते हैं जो दिखलाई देते हैं, जो अनुभवगम्य है, जिसे हम एक्सपीरियंस कर सकते हैं। न्यायशास्त्र में जो वर्णित प्रथम छह पदार्थ है वही सत पदार्थ हैं, जिनमें द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष और समवाय ये छह आते हैं।
और इन्हीं छह के अलावा सातवां पदार्थ जो है जिसे अभाव कहते हैं, तो वो असत होता है। तो इसके चार भेद बताए गए हैं, प्रागभाव, प्रध्वंसाभाव, अत्यंताभाव और अन्योन्याभाव। तो इन सत और असत पदार्थों की परीक्षा के ही चार माध्यम बताए गए हैं, जो है कि आप, जो कि आप्तोपदेश, प्रत्यक्ष, अनुमान और युक्ति, ये चार प्रमाण हैं। और इनका परिचय भी इसी प्रकरण में ही दिया गया है, इनके बारे में इस, इसी प्रकरण में बताया गया है। लेकिन आगे चलकर महर्षि आत्रेय ने जो है वो विमान स्थान में उन्होंने युक्ति प्रमाण को स्वीकार नहीं किया है। और आठवें अध्याय में, विमान स्थान के आठवें अध्याय में उन्होंने उपमान प्रमाण को पृथक प्रमाण के रूप में उपस्थापित किया, यानी वहाँ पर फिर से उन्होंने उपमान को चौथा प्रमाण के रूप में माना है। तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पे आ जाती है एमसीक्यू के लिए कि महर्षि आत्रेय ने किस स्थान में उपमान प्रमाण को एक अलग पृथक प्रमाण के रूप में उपस्थापित किया है और क्या महर्षि आत्रेय ने युक्ति प्रमाण को स्वीकार किया है या नहीं किया है। तो ये कुछ एमसीक्यूज यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है। अब सबसे पहले चार प्रमाणों में आप्तोपदेश के बारे में देखते हैं। तो आप्तोपदेश में आप्त परिचय दिया गया है। इन चारों प्रमाणों में सबसे पहले आप्तोपदेश का ही वर्णन आया है और इसलिए सर्वप्रथम इन्होंने आप्त परिचय दिया है। तो किसे कहते हैं आप, तो वो यहाँ पे दिया है शॉर्ट में, मैंने यहाँ कुछ नोट्स बनाए हैं, आप देखिए। तो आप्त कौन होते हैं? जो तपोबल, अपने तपोबल और ज्ञान बल की वजह से जो रजोगुण और तमोगुण से पूरी तरह से मुक्त हो चुके होते हैं और जिनको इसी वजह से तीनों कालों का, भूत, भविष्य और वर्तमान, इन तीनों कालों का शुद्ध और संपूर्ण ज्ञान होता है। तो ऐसे महापुरुषों को क्या कहा है? उनको आप्त यानी कि प्रामाणिक कहा है। वो शिष्ट होते हैं यानी कि सभ्य होते हैं और विबुद्ध होते हैं यानी विशेष ज्ञानवान होते हैं। इनके जो वाक्य होते हैं वो विश्वास योग्य होते हैं, क्योंकि ऐसे लोग जो होते हैं वो रजोगुण और तमोगुण से मुक्त होते हैं और इसी कारण वो सदा सदा सत्य भाषण ही करते हैं और इन्होंने दिव्य दृष्टि प्राप्त कर ली होती है। तो ऐसे लोगों को आप्त कहा गया है जिनमें ये सभी गुण हैं। तो ये आप्त क्या है, आप्त के बारे में लिखिए। ऐसे आपको ऐसे क्यू के लिए भी कई बार आता है। मुझे याद है मेरे एग्जाम में आप्त के ऊपर शॉर्ट नोट एक लिखने के लिए हमको आया था, तो ये आप लिख सकते हैं। इसके नीचे एक छोटा सा श्लोक है, उसको भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। आप्ता शिष्टा विबुद्धास्ते तेषां वाक्यम असंशयम। तो वो शिष्ट होते हैं, विबुद्ध होते हैं, आप्त होते हैं और उनके वाक्य जो होते हैं उनमें संशय करने लायक कुछ नहीं होता। और अब देखिए यहीं पे पता है कौन से आचार्य ने इनको क्या क्या कहा है। तो सुश्रुत ने आप्तोपदेश को आगम शास्त्र कहा है, न्याय दर्शन ने आप्तोपदेश को ही शब्द प्रमाण माना है और चरक ने तो आप्तोपदेश ही कहा है। तो ये कुछ एमसीक्यूज है यहाँ पर जो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि आप्तोपदेश के लिए न्याय दर्शन ने कौन सा शब्द इस्तेमाल किया है, तो वो शब्द प्रमाण है। तो ये छोटे छोटे एमसीक्यूज है, ये काफ़ी स्कोरिंग हो जाते हैं एग्जाम के लिए, तो अब थोड़ा सा इनकी ओर ध्यान दीजिए। अब इसके बाद यहाँ पर प्रत्यक्ष का लक्षण बताया है, तो ये भी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन के लिए आ जाता है, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन के लिए भी कई बार पूछ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, एक छोटा श्लोक है यहाँ पर भी, आत्मेन्द्रिय मनोअर्थानां सन्निकर्षात् प्रवर्तते व्यक्ता तदात्वे या बुद्धि प्रत्यक्षम सा निरुच्यते।
तो इस श्लोक का क्या मतलब है कि आत्मा और इंद्रिय यानी हमारे ज्ञानेंद्रिय जो है वो, और मन और इंद्रिय अर्थ यानी इंद्रियों के जो विषय है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, इनके सन्निकर्ष से जो बुद्धि या जो ज्ञान हमें प्राप्त होता है, व्यक्त होता है, उसे प्रत्यक्ष कहते हैं। तो आत्मा के संयोग का क्रम देखिए यहाँ पे बताया है, ये टू मार्क्स के लिए कई बार आ जाता है कि आत्मा का संयोग किस क्रम में होता है। तो आत्मा का सबसे पहले मन के साथ होता है, फिर मन का उन उन इंद्रियों के साथ में होता है, फिर उन उन इंद्रियों का अपने अपने विषय पदार्थों के साथ में होता है, और जब इस क्रम में संयोग होता है तब हमें प्रत्यक्ष ज्ञान होता है। तो बिना इंद्रियों का अपने विषय के साथ में संबंध हुए प्रत्यक्ष ज्ञान पॉसिबल ही नहीं है, संभव नहीं है। यही प्रत्यक्ष का लक्षण है। तो ये श्लोक जो है ये अगर आप यहाँ पर इंक्लूड कर देंगे तो मार्क्स मिलने के अच्छे चांसेस होते हैं। तो यही बताया इन्होंने कि आत्मा का इंद्रियों के साथ में, फिर इंद्रियों का अपने अपने विषयों के साथ में जब जाके संयोग होता है तब हमें प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त होता है। अब देखिए यहाँ पे बताया प्रत्यक्ष के भेद क्या है। तो प्रत्यक्ष के मुख्यतः दो भेद हैं, निर्विकल्पक और सविकल्पक। तो निर्विकल्पक प्रत्यक्ष जो है इस ज्ञान का सिर्फ योगीजन परब्रह्म को साक्षात करते हैं इस ज्ञान के थ्रू, और इस ज्ञान का इसके अलावा कहीं कोई संबंध नहीं है। और हमारे चिकित्सा शास्त्र का संबंध भी सविकल्पक से है, निर्विकल्पक से नहीं है। और इसमें भी सविकल्पक के जो लौकिक भेद है उसी से ही हमारा संबंध है, अलौकिक भेद से हमारा संबंध नहीं है। तो एक चार्ट यहाँ पर दिया है, देखिए प्रत्यक्ष के दो प्रमुख भेद, निर्विकल्पक और सविकल्पक। इसके बाद निर्विकल्पक का आगे कोई भेद नहीं है, सविकल्पक के इसके बाद फिर से और दो भेद होते हैं, पहला है लौकिक और फिर है अलौकिक। तो लौकिक के फिर से दो भेद होते हैं, एक बाह्य और एक अभ्यंतर। और फिर बाह्य के फिर से पांच भेद होते हैं, वो होते हैं चाक्षुष प्रत्यक्ष, श्रावण प्रत्यक्ष, रासन प्रत्यक्ष, त्वाच प्रत्यक्ष और घ्राण प्रत्यक्ष। तो ये हमारे पांचों इंद्रियों से रिलेटेड है बाह्य लौकिक जो है। तो पांचों इंद्रियों के पांच प्रत्यक्ष यहाँ पर बताए गए हैं। अभ्यंतर का एक ही प्रत्यक्ष बताया गया है, वो है मानस प्रत्यक्ष। तो इस प्रकार लौकिक के टोटल छः भेद हो गए, पांच बाह्य और एक अभ्यंतर। अब लौकिक प्रत्यक्ष के भेद छः है तो इनके साधक सन्निकर्ष भी छः है। अब सबसे पहले ये जान लीजिए कि सन्निकर्ष क्या होता है। तो ये कुछ टर्म्स होते हैं, थोड़े डिफिकल्ट लगते हैं हमको और आगे फिर पढ़ने का हमें मन ही नहीं करता है। तो सन्निकर्ष का डेफिनेशन पहले देखिए। सन्निकर्ष का डेफिनेशन होता है विषयेंद्रिय संबंधो व्यापार सन्निकर्ष। इसका मतलब क्या है कि जो इंद्रिय और उनके विषय, इनके बीच में जो रिलेशन है, इनके बीच में जो संबंध है, उसे ही हम सन्निकर्ष कहते हैं। तो ये भी छः होते हैं। अब ये छः कौन से हैं ये देखिए। तो सबसे पहले है संयोग, उसके बाद आता है संयुक्त समवाय, फिर आता है संयुक्त समवेत समवाय, फिर आता है समवाय, उसके बाद आता है समवेत समवाय और फिर विशेषण विशेष्य भाव। तो अब ये सब क्या है इनके बारे में भी मैं बताऊंगी आपको थोड़ा थोड़ा, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं, बट आपको समझने के लिए इसके नीचे आप हिंट्स लिख लीजिए।
तो ये जो चार्ट है ये आपको शास्त्री जी की चरक संहिता में आपको पेज नंबर 193 पे ये चार्ट मिल जाएगा। तो आप चाहें तो उसी चार्ट के नीचे किताब में भी आप लिख सकते हैं या फिर आप इसे नोट डाउन कर लीजिए आपकी नोटबुक में और उसके नीचे फिर आप लिख लीजिए। तो सबसे पहले देखिए संयोग सन्निकर्ष में क्या है। तो संयोग सन्निकर्ष में हम ये समझेंगे कि जैसे कि आपके नेत्र हैं, आपकी आँखें हैं, आपके नेत्र ने घड़े को देखा, तो नेत्र से घड़े का जो संयोग है, जो रिलेशन है, उसे ही हम संयोग सन्निकर्ष कहते हैं। तो संयोग सन्निकर्ष के नीचे आप लिख सकते हैं नेत्र प्लस घट या घड़ा, नेत्र प्लस घड़ा लिख लीजिए तो आपको आइडिया आएगी कि क्या है इसमें। इसके बाद आता है संयुक्त समवाय। तो संयुक्त समवाय के नीचे आप लिख लीजिए नेत्र प्लस घट प्लस रूप। तो इसमें क्या है कि आपने ने, ने, आपके नेत्र ने घड़े को देखा, अब घड़े में जो रंग आदि उसका जो रूप है, उसका र, लाल रंग है या पीला रंग है या जो कुछ भी है, तो उसमें संयुक्त समवाय सन्निकर्ष होता है, क्योंकि नेत्र से घड़े का संयोग होता है और घड़े में समवाय संबंध से रूप रहता है। समवाय संबंध यानी नित्य संबंध है जिसके बिना उसका कोई अस्तित्व नहीं होता। तो इस तरह से यहाँ पे संयुक्त समवाय संबंध है। तो नेत्र प्लस घड़ा और प्लस रूप। अब इसके बाद आता है संयुक्त संवेद समवाय। तो उसके नीचे आप लिख लीजिए नेत्र प्लस घड़ा प्लस रूप प्लस रूपत्व। तो इसमें क्या होता है कि नेत्र के साथ घड़े का संयोग हुआ हुआ उसके बाद उसमें रूप समवाय संबंध से रहता है और रूप में रूपत्व समवाय संबंध से रहता है। रूप और रूपत्व नित्य, इनका नित्य संबंध है, तो ये एक दूसरे के बिना एग्जिस्ट नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे नित्य संबंध जो होते हैं वो समवाय संबंध होते हैं। तो उसके नीचे आप नेत्र प्लस घट प्लस रूप प्लस रूपत्व इतना लिख लीजिए। तो देखिए संयोग में आप आपने देखा कि नेत्र प्लस घड़ा, नेत्र का घड़े से संयोग होता है आपका संयोग सन्निकर्ष। उसके बाद नेत्र प्लस घड़ा प्लस रूप, वो होता है आपका संयुक्त समवाय सन्निकर्ष। फिर इसके बाद नेत्र प्लस घट प्लस रूप प्लस रूपत्व, ये होता है आपका संयुक्त समवेत समवाय सन्निकर्ष। अब इसके बाद हम ये बीच के दो छोड़ के आप लास्ट वाला देखिए, विशेषण विशेष भाव जो है, तो ये चारों जो हैं संयोग, संयुक्त समवाय, समवाय, संयुक्त संवेद समवाय और विशेषण विशेष भाव, ये सारे आपके नेत्र से रिलेटेड हो जाएंगे और बाकी सारे इंद्रियों के लिए भी ये लागू होते हैं, सिर्फ कर्ण श्रोत्रेंद्रिय के अलावा। श्रोत्रेंद्रिय में आपका जो है वो बीच के जो दो हमने छोड़े थे समवाय और संवेद समवाय, ये आपके वहाँ पर आएंगे, ये मैं आगे एक्सप्लेन करूँगी। पर इसके अलावा जो बाकी के चार सन्निकर्ष हैं ये आपके बाकी के बचे हुए चारों इंद्रियों के रिलेशन में आपको ये अप्लाई होंगे। तो विशेषण विशेष भाव के नीचे आप लिख लीजिए, यह भूमि घटाभाव वाली है, यानी इस भूमि पर घट नहीं है, घट का अभाव है यहाँ पर, तो ये आपका विशेषण और विशेष्य भाव हो गया। तो यहाँ पर भूमि जो है आपकी वो विशेष्य हो गई और विशेषण हो गया उसका अभाव। तो ऐसे जो विशेषण और विशेष्य के भाव से मिलकर जो सन्निकर्ष होता है उसे हम विशेषण विशेष्य भाव सन्निकर्ष कहते हैं। अब दो इसमें बचते हैं, वो है समवाय सन्निकर्ष और समवेत समवाय सन्निकर्ष। तो समवाय सन्निकर्ष क्या है पहले वो समझते हैं। तो ये इस, प्र, इस प्रकार का सन्निकर्ष जो है ये सिर्फ श्रोत्रेंद्रिय के ही रिलेशन में आपको मिलेगा, ऑडिटरी परसेप्शन के रिलेशन में ही आपको मिलेगा, बाकी इंद्रियों के रिलेशन में ये नहीं रहता है। तो श्रोत्रेंद्रिय का शब्द के साथ जो सन्निकर्ष होता है उसे समवाय सन्निकर्ष कहते हैं। शब्द का जो है वो आकाश के साथ समवाय संबंध होता है और कर्ण विवर में भी आकाश ही होता है, इसलिए शब्द का जो कर्ण विवर के साथ सन्निकर्ष होता है उसे हम संयोग सन्निकर्ष नहीं कहेंगे, उसे हम समवाय सन्निकर्ष कहेंगे, क्योंकि समवाय नित्य होता है और ये एक दूसरे के बिना इनका एग्जिस्टेंस पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए इसे हम संयोग सन्निकर्ष नहीं कहेंगे, इसे हम समवाय सन्निकर्ष कहेंगे। अब लास्ट में आता है समवेत समवाय सन्निकर्ष। तो श्रोत्रेंद्रिय का शब्दत्व इस पूरी जाति से जो सन्निकर्ष होता है उसे हम समवेत समवाय सन्निकर्ष कहते हैं। शब्दत्व ये जाति जो है ये शब्द में समवेत है और शब्द का आकाश के साथ समवाय संबंध होता है, इसलिए श्रोत्रेंद्रिय का शब्दत्व इस जाति के साथ जो सन्निकर्ष होता है उसे समवेत समवाय सन्निकर्ष हम कहेंगे। तो मैंने पूरी कोशिश की है कि प्रत्यक्ष के ये भेद और indriyarth sannikarsh के बारे में मैं थोड़ा सिंपल टर्म्स में आपको एक्सप्लेन कर सकूं। I hope ये थोड़ा क्लियर हुआ होगा। इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाने की मैं कोशिश करूँगी, पर फिलहाल देखते हैं कि इसके आगे की स्लाइड में क्या है। हाँ, यहाँ पर हमारा अलौकिक प्रत्यक्ष के जो भेद है उसका क्लासिफिकेशन देखना रह गया है। तो लौकिक के हमने देख लिए क्या क्या थे, अब अलौकिक के देखिए। तो अलौकिक प्रत्यक्ष के भी जो साधक सन्निकर्ष होते हैं उस वो तीन तरह के होते हैं। जैसे लौकिक के हमने देखे छह तरह के होते हैं, तो अलौकिक प्रत्यक्ष के तीन तरह के होते हैं। उसमें सबसे पहले आता है सामान्य लक्षणा प्रत्यासत्ति, दूसरा आता है ज्ञान लक्षणा प्रत्यासत्ति और तीसरा होता है योगज। फिर योगज के दो भाग भाग होते हैं, युक्त और युंजान। तो अभी सामान्य लक्षणा प्रत्यासत्ति में जैसे कि अगर हमें जैसे किसी एक जाति या अर्थ के एक देश का अगर प्रत्यक्ष होता है तो उसी से संपूर्ण जाति या अर्थों का भी हमें सामान्यतः ज्ञान हो जाता है। तो जैसे सपोज एक गो जाति का हमें ज्ञान हो जाता है तो संपूर्ण गोत्व जाति का ज्ञान हो जाता है। और अब ज्ञान लक्षणा प्रत्यासत्ति में जैसे कि इसमें होता है इंद्रियों के सन्निकर्ष के बिना ही हमें विषयों का ज्ञान हो जाता है। जैसे उसके ज्ञान का हमें स्वरूप हो जाता है। जैसा कि हमें बर्फ़ के देखने पर उसके शीतल होने का ज्ञान हो जाता है, या फिर मिश्री को, चीनी को देखकर उसके बिना उसके जीवा के साथ संयोग हुए ही हमें ये मीठी है इसका ज्ञान हो जाता है। तो ये ज्ञान लक्षणा प्रत्यासत्ति में आता है। और योगज जो है ये केवल योगियों में ही होता है। इसके भी दो भेद है, युक्त और युंजान। तो युक्त जो है वो प्रत्यक्ष जो योगीजनों को बिना समाधि के सदा ही होता रहता है, उसे युक्त कहते हैं। और जो युंजान है वो समाधि, प्रत्यक्ष समाधि में विचार करने पर होता है। तो युक्त हमेशा होता रहता है योगियों को और युंजान समाधि में होता है। तो ये ये जो भेद है इनका हमारे चिकित्सा शास्त्र में संबंध नहीं है। हमारा जैसे कि हमने कहा कि सविकल्पक के लौकिक भेद से ही चिकित्सा शास्त्र का हमारा संबंध है। तो ये बस आपको ये चार्ट थोड़ा क्लासिफिकेशन के लिए आपके काम में आएगा और आप अगर ये क्वेश्चन लॉन्ग आंसर क्वेश्चन के लिए अटेम्प्ट कर रहे हैं तो ये चार्ट आप बना सकते हैं इजीली। तो इसके लिए रेफरेंस के लिए ये चार्ट थोड़ा आप याद रख लीजिए। बाकी हमारा जो संबंध है वो लौकिक के सविकल्पक के लौकिक भेद के साथ ही हमारा संबंध है। तो अब इसके बाद आता है अनुमान का लक्षण। तो ये भी एक small answer question, long answer question के लिए आ जाता है। देखिए यहाँ पे श्लोक लिखा है, श्लोक लर्न नहीं हो सकता है आपसे भी तो कोई बात नहीं है, बट श्लोक में क्या लिखा है थोड़ा देख लीजिए। प्रत्यक्ष पूर्वं त्रिविधम त्रिकालम चानुमीयते वह्निर्निर्गुणो धूमेन मैथुनम गर्भदर्शनात् एवं व्यवस्यन्त्यन्तितं बीजं फलमनागतं दृष्टा बीजात् फलं जातिमिहैव सदृशं बुधः। तो अब इसी प्रत्यक्ष ज्ञान को आधार आधार मानकर तीन प्रकार का और तीनों कालों का अनुमान किया जाता है। जैसे कि धुआं है तो अग्नि का आ, मतलब यहाँ कहीं पर धुआं है तो वहाँ पर अग्नि वर्तमान है, इसका मतलब। गर्भ है तो मैथुन का, तो गर्भ अगर दिखाई दे रहा है मतलब भूतकाल में मैथुन हुआ होगा, इसका अनुमान। और बीज से होने वाले फल का अनुमान यानी कि भविष्यकाल का अनुमान। तो ये बीज ऐसा है तो इसका फल कैसा होगा, अगर आम का बीज है तो आम का फल होगा, तो होने वाले फल का अनुमान किया जाता है। तो इस तरह से तीनों कालों का अनुमान प्रत्यक्ष ज्ञान को आधार मानकर ही तीनों कालों का और तीनों प्रकार का अनुमान किया जाता है। तीन प्रकार का अनुमान क्या है, तो प्रकार कौन से है? सबसे पहला है कार्य से कारण का अनुमान, दूसरा है कारण से कार्य का अनुमान, और तीसरा है अकार्य कारणभूत, जिसमें कार्य कारण का कोई परस्पर रिलेशन नहीं होता, आपस में कोई संबंध नहीं होता, जिसे हम इन तीनों को हम कॉज एंड इफेक्ट जो हम इंग्लिश में टर्म यूज़ करते हैं वो इसी के लिए है। तो तीन प्रकार का अनुमान है, कार्य से कारण का अनुमान, कारण से कार्य का अनुमान और अकार्य कारणभूत अनुमान, जिसका कोई कारण या कार्य आपस में संबंध नहीं होता। अब अनुमान के दो भेद बताए गए हैं, स्वार्थानुमान और परार्थानुमान। तो स्वार्थानुमान वो होता है जो हम स्वयं कार्य कारण भाव देखकर हम अपने ज्ञान के लिए अनुमान करते हैं, और परार्थानुमान वो होता है कि कार्य कारण भाव को दिखाकर हम दूसरे व्यक्ति को समझाने के लिए अनुमान करते हैं। तो ये दो अनुमान के भेद बताए गए हैं, स्वार्थानुमान और परार्थानुमान। तो अनुमान के दो भेद क्या है, कई बार ये एमसीक्यू आ जाता है।
तो अब ये तीन प्रकार का अनुमान क्या है ये हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम देखते हैं कार्य से कारण का अनुमान, जिसे कि हम भूतकाल का अनुमान भी कहते हैं और जिसका दूसरा नाम ही शेषवत अनुमान भी है। तो इसका एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे दिया है, गर्भ को देखने से मैथुन का अनुमान, यानी यहाँ पर गर्भ जो है वो कार्य है, दिस इज़ द इफेक्ट, और पूर्वकृत मैथुन जो है वो कारण है। तो गर्भ का कारण यानी कि कॉज जो हुआ यहाँ पर वो हुआ पूर्वकृत मैथुन। तो पहले मैथुन किया गया होगा, इसी के कारण गर्भ हुआ है। तो ये आपका भूतकाल का अनुमान हो गया, जिसे हम शेषवत अनुमान भी कहते हैं। इसके बाद जो दिया है वो है कारण से कार्य का अनुमान, जिसे हम पूर्ववत अनुमान भी कहते हैं, या फिर भविष्य काल का अनुमान, जो आगे होने वाला है उसका अनुमान। जैसे कि बीज से फल की उत्पत्ति का अनुमान, आपके पास एक बीज है, उससे आप उसके फल की उत्पत्ति का अनुमान आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर बीज आपका कारण है, उस कारण की वजह से आपका फल यह कार्य होने वाला है, तो ये भविष्य में होने वाला है, इसलिए यह भविष्य काल का अनुमान कहा जाएगा या फिर पूर्ववत अनुमान कहा जाएगा। इसके बाद आता है कार्य कारण संबंध से भिन्न लक्षण वाला, या जिसे हम सामान्य दृष्ट अनुमान कहते हैं, या फिर जिसे वर्तमान काल का अनुमान हो रहा हो, जैसे कि धूम से अग्नि का अनुमान। अब धूम या धुआं जो है वो ना तो अग्नि का कार्य है ना कारण है, लेकिन मतलब वो अग्नि से निमित्तता उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर ये ना कार्य हुआ ना कारण हुआ, फिर भी यहाँ पर हम अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ पर धुआं है तो यहाँ पर अग्नि होगी। तो इसलिए ये होता है सामान्य तो दृष्ट अनुमान, जिसे हम कार्य कारण संबंध से भिन्न लक्षण वाला अनुमान समझते हैं। तो ये तीन तरह के अनुमान हो गए यहाँ पर। ये स्मॉल आंसर क्वेश्चन के लिए आ जाता है आपका, तो ये थोड़ा ध्यान से आप लर्न कीजिए। यहाँ पर एक श्लोक भी है, ये साइड में थोड़ा शायद क्लियर नहीं दिखाई दे रहा होगा आपका। ये शास्त्री जी की जो चरक संहिता है उसमें पेज नंबर 194 में आपको ये नौवें दसवें लाइन पे ये श्लोक आपको मिल जाएगा। तो इसमें ये तीनों अनुमान के प्रकार इस श्लोक में दिए हुए हैं, अगर आप ये लिख सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो श्लोक है अथ तत्पूर्वकम त्रिविधम अनुमानम पूर्ववत शेषवत सामान्यतो दृष्टम च। तो न्याय दर्शन का श्लोक है ये। ये अगर आपको अनुमान के प्रकार लिखने के लिए, तीन प्रकार लिखने के लिए आता है तो उसमें आप ज़रूर इंक्लूड कीजिए इस श्लोक को, आपके मार्क्स बढ़ने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो मैंने हाईलाइट किया है यहाँ पर एक श्लोक को, बट ये शायद लोगों की वजह से भी आपको दिख नहीं रहा होगा और ये प्रिंट भी शायद थोड़ा ज़्यादा ही छोटा हो गया है। तो शास्त्री जी के चरक संहिता पूर्वार्ध में पेज नंबर 194 में ये श्लोक आपको ऊपर से नौवें दसवें लाइन में आपको ये श्लोक मिल जाएगा। अब इसके बाद आता है युक्ति प्रमाण। तो ये भी स्मॉल आंसर क्वेश्चन के लिए आता है या फिर लॉन्ग आंसर क्वेश्चन के लिए भी। तो देखिए यहाँ पर कौन सा श्लोक दिया हुआ है, श्लोक लर्न कर पाए तो बहुत अच्छा है। देखिए श्लोक में है जलकर्षण बीजर्तु संयोगात सस्य संभवः युक्ति षड्धातु संयोगात गर्भाणाम संभवस्तथा। मध्य मध्य नहीं होना चाहिए यहाँ पे, मध्य होना चाहिए। मध्य मंथक मंथान संयोगाद अग्नि संभवः युक्ति युक्ता चतुष्पाद संपद व्याधिनी बर्हणी।
तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है जिस प्रकार जल, कर्षण यानी कि हल जोतना, बीज और ऋतु, इनके संयोग से जैसे कि फसल की उत्पत्ति होती है, सस्य यानी कि फसल, तो फसल की उत्पत्ति होती है, उसी प्रकार छह धातुओं यानी क्या पंचमहाभूत और आत्मा, इन छह धातुओं के संयोग से गर्भ की उत्पत्ति होती है। और एक और इन्होंने कहा है यहाँ पर, जिस प्रकार मथ्य, मंथक, मंथान, इन तीनों के संयोग से अग्नि की उत्पत्ति होती है, उसी प्रकार जब युक्तियुक्त भिषक, द्रव्य, उपस्थाता और रोगी ये चारों एक साथ हो तो चिकित्सा के इन चारों पादों के रहने पर रोगों की शांति होती है। तो यहाँ पर मध्य क्या होता है? मध्य होता है मथने योग्य नीचे रखी हुई लकड़ी, जो मत, आपने देखा होगा मथते हैं जिससे, तो मथ्य नीचे रखी हुई जो लकड़ी होती है वो मथ्य होती है। मंथक यानी कि जो मथने वाला पुरुष होता है, जो मंथन मंथन करता है तो वो मंथक होता है। और मंथान यानी जिस दूसरी लकड़ी से माथा मथा जाता है जो ऊपर रहती है, तो इसको मंथन कह मंथान कहते हैं। तो जैसे इन तीनों के संयोग से अग्नि की उत्पत्ति होती है, वैसे ही जब भिषक, द्रव्य, उपस्थाता और रोगी चिकित्सा के जब ये चार पाद उपस्थित रहते हैं तब रोगों की शांति होती है। तो यहाँ पर दो उदाहरणों से युक्ति प्रमाण को समझाया गया है। तो इन्होंने जैसे कि विज्ञात यानी कि नोन कार्य कारण भाव का ज्ञान कर अविज्ञात यानी कि अननोन की उत्पत्ति की कल्पना करना, इसे ही युक्ति कहते हैं, ये इन्होंने यहाँ पर बताया है। तो यहाँ पर विज्ञात जो है हमें नोन जो कार्य कारण भाव है वो क्या है कि जल, कर्षण, बीज और ऋतु, इनके संयोग से फसल की उत्पत्ति होती है। ये हमारे लिए एक नोन फैक्ट है, ये हमारे लिए एक कार्य कारण भाव हमें विज्ञात है, हमें पता है। तो इससे अविज्ञात की उत्पत्ति की इन्होंने कल्पना की। अविज्ञात क्या है, जो हमें अननोन है वो क्या है कि पंचमहाभूत और आत्मा, इनके संयोग से गर्भ की उत्पत्ति होती है। तो ये जो विज्ञात है इसकी युक्ति लगाकर हमने अविज्ञात का ज्ञान यहाँ पर प्राप्त किया है। तो मंथन क्रिया के बारे में भी इनका ऐसा ही कहना है। तो अभी युक्ति प्रमाण में पहले वाला श्लोक अगर आप लर्न ना करें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर ये जो युक्ति की परिभाषा वाला श्लोक है ये अगर आप लर्न कर पाए तो ये ज़्यादा अच्छा होगा। तो इसमें लिखा है, बुद्धि पश्यति या भावान बहु कारण योगजान युक्ति स्त्रीकाला साज्ञेया त्रिवर्गः साध्यते यया। तो क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है कि बहुत कारणों के योग से उत्पन्न अविज्ञात यानी अननोन भावों के कार्यकारण भाव के अनुसार तथ्य को देखने वाली बुद्धि को युक्ति कहते हैं। मतलब क्या है, जब विज्ञात अर्थ के कार्यकारण भाव की उत्पत्ति का हमें ज्ञान होता है तो अनेक कारणों के संयोग से होने वाले अज्ञात भावों की उत्पत्ति को भी हम समझ सकते हैं। तो उस समझ, उस उत्पत्ति को समझने वाली बुद्धि का या ज्ञान का नाम ही युक्ति है, ऐसा अर्थ इनका यहाँ पर है। युक्ति का जो प्रयोग है वो तीनों कालों में होता है। इससे धर्म, अर्थ और काम तीनों वर्गों की सिद्धि हो जाती है, इसे ही युक्ति कहते हैं। जिससे इन तीनों वर्गों की सिद्धि होती है ऐसी बुद्धि को ही युक्ति कहते हैं। वस्तुतः युक्ति को अलग प्रमाण नहीं माना जाता है, इसका अंतर्भाव इन्होंने अनुमान में ही किया हुआ है। तो अभी अनुमान के लक्षण में भी आपने देखा है पहले इसके श्लोक में कि अनुमानम खलु तर्को युक्तिपेक्षा, तो ये ही अनुमान का लक्षण भी है और इसलिए युक्ति का भी इन्होंने समावेश अनुमान में ही कर दिया है, इसको अलग प्रमाण नहीं माना है।
अब इसके बाद चतुर्विध परीक्षा का या प्रमाण का उपसंहार आ जाता है। तो यहाँ पर एक छोटा सा श्लोक है, ये भी थोड़ा याद कर लेंगे तो बेहतर है। तो देखिए, एषा परीक्षा नास्त्यन्या यया सर्वं परीक्षते परीक्षम सदत सच्चैवं तथा चास्ति पुनर्भवा। तो यही चार प्रकार की परीक्षा है, दूसरी कोई परीक्षा नहीं है। इन्हीं चारों तरह से परीक्षा की जाती है, किसी भी सत असत पदार्थ की इन्हीं चारों तरीके से परीक्षा की जाती है। और जिन चार परीक्षाओं द्वारा सभी परीक्षा करने योग्य यानी कि सत और असत की परीक्षा की जाती है, उन्हीं चार परीक्षाओं के द्वारा पुनर्जन्म भी सिद्ध किया जाता है। उन्हीं चार परीक्षाओं के द्वारा सिद्ध होता है कि पुनर्जन्म है। तो अब इसके आगे हम देखेंगे कि चतुर्विध प्रमाण से पुनर्भव या पुनर्जन्म की सिद्धि इन्होंने कैसे की है, कैसे प्रूव किया है कि पुनर्जन्म होता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप्तोपदेश के बारे में इन्होंने बताया है। तो अब आप्त शास्त्र क्या होते हैं? जो आप्तों द्वारा प्रणीत शास्त्र होते हैं या आगम होते हैं, उन्हें आप्तशास्त्र कहते हैं। इन्हें ही वेद भी कहा जाता है। जो शास्त्र परीक्षकों के द्वारा प्रणीत हो, जो शिष्ट पुरुषों के द्वारा अनुमोदित हो, जो लोक कल्याण की कामना से रचे गए हो, ऐसे शास्त्रों के अध्ययन से ये ज्ञात होता है हमें कि दान, तपस्या, यज्ञ, सत्य बोलना, अहिंसा का भाव, ब्रह्मचर्य का पालन, ये सारे जो है हमारे कल्याण करने वाले होते हैं, उन्नति करने वाली चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पर इन्होंने अभ्युदय और निश्रेयस ये दो शब्द इस्तेमाल किए हैं। तो अभ्युदय का ही मतलब होता है उन्नति, जिसका इनका मतलब है यहाँ पर ऐहलौकिक उन्नति, यानी इस लोक की उन्नति, जिससे कि हमें स्वर्ग की प्राप्ति हो। और फिर निश्रेयस का मतलब है कल्याण, जिससे कि इनका अभिप्राय है पारलौकिक कल्याण, यानी परलोक में कल्याण, जिसका मतलब होता है मोक्ष प्राप्ति। तो आप आप्तोपदेश क्या, किस तरह के शास्त्र होते हैं जो शिष्ट पुरुषों द्वारा अनुमोदित किए गए हो और जो लोक कल्याण की कामना से रचे गए हो, ऐसे जो शास्त्र हैं वही आप्तोपदेश कहलाते हैं। इन शास्त्रों में बताया गया है कि रजो और तम दोषों से आक्रांत मनुष्यों के लिए मोक्ष का उपदेश नहीं है। ऐसे व्यक्तियों के लिए दान, धर्म ये सब कर्म करना स्वर्गादि गमन और क्षीण पुण्य होने पर पुनः जन्म लेने के लिए ही होता है। यानी पुण्य जैसे ही कम हो जाता है तो वापस पुनः इस पृथ्वी पर जन्म लेने के लिए ही ऐसे व्यक्तियों के लिए दान धर्म करना सब बताया गया है। और रज और तम दोषों से पूरी तरह मुक्त होने पर ही मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है। तो जो लोग दान पुण्य सब करने में तत्पर है, जिनके पहले से ही भय, राग, द्वेष, लोभ, मोह, अहंकार ये सब दूर हो गए हैं, जो अध्यात्म ज्ञान में तत्पर है, जो यज्ञादि कर्म करना जानते हैं और जिनकी मन और बुद्धि विचार करने में पूर्णतः समर्थ है, और जो ऐसे के ऐसे पहले के लोग हैं और उससे भी पहले के जो आप्त महर्षि है, इन्होंने अपने दिव्य ज्ञान से पुनर्भव को, पुनर्जन्म को होते हुए देखा है और उसका उपदेश किया है। तो इस तरह से आप्तोपदेश से इन्होंने पुनर्भव की सिद्धि की है। अब इसके बाद आता है प्रत्यक्ष प्रमाण से पुनर्जन्म की सिद्धि। तो यहाँ पर इन्होंने तेरह उदाहरणों से प्रत्यक्ष प्रमाण की से पुनर्जन्म की सिद्धि बताई है।
तो देखते हैं क्या क्या उदाहरण दिए यहाँ पर। तो सबसे पहला है कि माता पिता के समान संतानों का ना होना। तो माता पिता के स्वरूप या कुरूप होने पर भी संतान का क्रमशः कुरूप या स्वरूप होना, ये पूर्वकृत कर्म का फल कहा गया है। तो माता पिता देखने में बहुत सुंदर है लेकिन बच्चा उतना सुंदर नहीं है, या माता पिता देखने में एकदम ही अच्छे नहीं है और बच्चा बहुत ही सुंदर है, तो ये माना जाता है कि ये पूर्वकृत कर्म का फल है। तो इस तरह से ये पुनर्जन्म की सिद्धि बताता है। उसके बाद सेकंड उदाहरण आता है उत्पत्ति कारण के तुल्य होने पर भी वर्ण, स्वर, आकृति, मन, बुद्धि, भाग्य, इन सब में विभिन्नता होना। तो वर्ण, रूप, गौर, श्याम आदि इन सब का होना, स्वर जो है वो मधुर होना, कठोर होना, उनका सबका उत्पत्ति स्थान भले ही एक ही हो, एक ही माता पिता के बच्चे हो, लेकिन फिर भी ये सब में भिन्नता पाई जाती है। आकृति किसी का छोटा छोटा होता है या किसी का बड़ा होता है, सत्व किसी का मन राजस होता है, किसी का तामसिक होता है, किसी का सात्विक होता है, किसी की बुद्धि अल्प होती है, किसी की अधिक बुद्धि होती है, और कोई अभागा होता है या कोई भाग्यवान होता है। तो ये सारे डिफरेंसेस भी हमें जो देखे जाते हैं एक ही उत्पत्ति कारण होने पर भी, तो ये भी पूर्व जन्म को सिद्ध करते हैं। इसके बाद आता है तीसरा उदाहरण, उत्तम और हीन कुल में जन्म होना। तो एक काल जैसे कि नक्षत्र, वार, तिथि, ये सब अगर समान भी हुआ, दो बच्चे अगर समान काल में भी उत्पन्न हुए हो तो भी किसी का जन्म उत्तम कुल में होता है तो किसी का निम्न कुल में होता है, ये फर्क भी देखा जाता है। तो ये भी पुनर्जन्म को सिद्ध करता है। दूसरा आता है नौकर या मालिक होना, ये चौथा उदाहरण है। तो समान काल और कुल में भी जन्म हुआ है तब भी कोई नौकर होता है तो कोई मालिक होता है, ये भी विभिन्नता देखी जाती है, तो ये भी पुनर्जन्म को सिद्ध करती है। इसके बाद किसी का सुखायु होना और किसी का असुखायु होना, यानी किसी को सुखपूर्वक आयु मिलना और किसी को दुखपूर्वक आयु किसी का बिताना, तो ये भिन्नता भी पुनर्जन्म को सिद्ध करती है। इसके बाद आता है आयु की विषमता। तो किसी का दीर्घायु होना और किसी का अल्पायु होना, समान काल और कुल में जन्म होने पर भी कोई दीर्घायु होता है तो कोई अल्पायु होता है, तो ये भी विभिन्नता पुनर्जन्म को सिद्ध करती है। अब इसके बाद सातवां उदाहरण है अशिक्षित शिशु का रोना, दूध पीना इत्यादि। तो इस शरीर से जो कार्य नहीं किए गए हैं उनका भी फल हमें प्राप्त होता है, जैसे कि बिना शिक्षा के ही नवजात शिशुओं का रोना, दूध पीना, डरना इत्यादि। तो ये कैसे वो सीखते हैं, इन्हें तो कोई सिखाता नहीं है। यदि जन्मांतर ना माना जाए तो जिन क्रियाओं की शिक्षा बालक को कभी भी नहीं मिली तो इन क्रियाओं को वो कैसे करता है। और जन्मांतर अगर हम मान लेते हैं तो अनेक जन्मों में अभ्यस्त होता है ये सब रोना और ये सब क्रियाएं काफ़ी जन्मों की हमारी अभ्यस्त रहती है, तो इसलिए पुनर्जन्म में भी अनभ्यस्त होने के बावजूद भी संस्कारवश यही क्रियाएं हम पुनः करने लगते हैं। तो ये अगर हम जन्मांतर मान लेते हैं तो ये जो एक्सप्लेनेशन है ये ठीक बैठता है। अब इसके बाद उदाहरण आता है सामुद्रिक लक्षणों का होना, जैसे कि गर्भ से ही हाथों में रेखाएं होना, शरीर में तिल, मस्सा आदि उत्पन्न होना। ये थोड़े स्पेलिंग मिस्टेक्स यहाँ पर हो गए हैं, मैं उसके लिए I am very sorry.
तो गर्भ से ही हाथों में रेखाएँ होती है, वो भी सबकी अलग अलग होती है, एक जैसी नहीं होती। और शरीर में तिल, मस्से आदि उत्पन्न हो जाते हैं। और अशुभ होने पर ये अशुभ और शुभ होने पर शुभ फल देते हैं। आपके घर में अगर कोई बहुत बुजुर्ग दादा दादी या कोई है तो आपने कभी उनके मुंह से सुना होगा, अरे तुम्हारे हाथ में तलवे पे तिल है, ये तो काफ़ी शुभ है, या इसी तरह की कोई सिमिलर चीज़ें आपने सुनी होगी। तो वो लोग मानते हैं कि ये सब इस तरह के जो तिल मस्से वगैरह होते हैं ये शुभ अशुभ फल देने वाले होते हैं। तो ये फल जन्मांतरीय शुभ अशुभ कर्मों का नतीजा होता है, उसी के अनुसार उसका फल हमें मिलता है। अन्यथा इनको हमें अकारण ही मानना पड़ेगा। क्यों ये गर्भ की रेखाएं सबकी अलग अलग होती है, हाथ की रेखाएं क्यों तिल मस्से सबके अलग अलग होते हैं, एक जैसे क्यों नहीं होते हैं सबके, या किसी के भी नहीं है ऐसा क्यों नहीं होता है। तो ये सब फिर हमें अकारण ही मानना पड़ेगा। तो ये सब भी होता है, मौजूद है, हमें दिखाई देता है, इस इससे भी सिद्ध होता है कि पुनर्जन्म होता है। अब इसके बाद नौवां उदाहरण आता है कि कर्म की समानता होने पर भी फल में विषमता होती है। एक साथ एक जैसा ही कर्म करे तो भी उसका जो फल होता है वो दो व्यक्तियों को अलग अलग मिलता है। जैसे कि दो व्यक्ति एक साथ एक ही कर्म समान रूप से करते हैं फिर भी उनके फल में विषमता होती है। तो दो छात्र अगर एक ही विषय एक ही गुरु के पास समान परिश्रम से भी पढ़ते हैं, पर कोई एक प्रथम श्रेणी में पास हो जाता है तो कोई तृतीय श्रेणी में पास होता है, या तो फेल ही हो जाता है। तो इस बुद्धि विशेष में भी जन्मांतरीय शुभ अशुभ कर्म का ही नतीजा होता है, शुभ अशुभ कर्म ही कारण होते हैं। तो जिसके पूर्व जन्म के कर्म शुभ होंगे उसे शुभ नतीजे इस जन्म में मिलते हैं, और जिसके अशुभ होंगे तो उसके अशुभ नतीजे होते हैं। तो यही कर्मानुबंध इन्होंने यहाँ पर बताया है। अब इसके बाद दसवां उदाहरण है, किसी कार्य में स्मरण शक्ति का होना और किसी कार्य में ना होना। तो इसी का क्या मतलब है कि किसी कर्म में बुद्धि का लगना और किसी में ना लगना। तो जैसे किसी पिता के चार पुत्र हैं और पिता सभी को ही पढ़ाना चाहते हैं, पर पुत्र अपनी अपनी रुचि के अनुसार अलग अलग मार्गों में लग जाते हैं, कोई कुछ करने लग जाता है, कोई कुछ, अगर उनकी पढ़ाई समान भी हुई हो तो भी। तो जन्मांतर में जैसे जिस कर्म जिसका जैसा अभ्यास होता है जिस कर्म का, उसकी उसके अनुसार ही रुचि इस जन्म में हो जाती है। तो आपने कभी सुना होगा कि पुराने काल में एक बच्चे को एक कमरे में शुभ समय देखकर पूर्वाभिमुख या उत्तराभिमुख बिठाकर उसके सामने विद्या के कई तरह के साधन रख दिया करते थे, काफ़ी पुराने काल में। तो कई तरह के साधन उसके सामने रख दिया करते थे, उसमें से जिस चीज़ को भी वो चुनेगा वही आगे चलकर उसकी आजीविका का सहारा होगा या उसी में वो आगे चलकर अपनी प्रगति करेगा, ऐसा मान लिया जाता था। तो जो बालक चुनता था उसी में उसकी रुचि है, ऐसा पहले मानते थे। तो इस तरह से चुनाव होता था कि बड़ा होकर बालक क्या करेगा या उसकी रुचि किसमें दिखाई देगी। तो ये काफ़ी जगहों पर अभी भी प्रचलित है। मैं खुद ऐसी दो जगहें जानती हूँ जहाँ पर ये सिस्टम अभी भी प्रचलित है। छोटे बच्चों को अभी भी कुछ चुनिंदा साधनों को देकर उनको एक कमरे में उनको रखा जाता है, सुपरविजन में ऑफ कोर्स, छोड़ नहीं देते हैं, रखा जाता है और फिर थोड़ी देर बच्चों को खेलने देते हैं उन साधनों के साथ में, और जिस चीज़ के साथ वो ज़्यादा, जिसे हाथ लगाने जाएगा, जिसे ज़्यादा उठाएगा हाथों में, तो उसी में उस आगे चलकर उसकी रुचि होगी, ऐसा माना जाता है।
अब इसके बाद ग्यारहवा उदाहरण आता है जाति स्मरण। तो किसी व्यक्ति को अपने पूर्व जन्म के कर्मों का स्मरण रहता है और यह प्राय बाल्यावस्था में देखा जाता है। आपने कई बार ऐसे इंसिडेंसेस देखे होंगे, यूट्यूब में भी वीडियोस आते रहते हैं कि ये बच, एक कहीं किसी गांव में कोई एक बच्चा है, उसको कई सारी पुरानी पुरानी बातें याद है जो कि कभी उसने देखी भी नहीं, की भी नहीं, जो वो जानता भी नहीं, ऐसी ऐसी बातें वो अपने बारे में बताता है और उसे वहाँ ले जाने पर पाया गया है कि वो सब बातें सच हैं। तो ये सब प्राय बाल्यावस्था में देखा जाता है। रजतम से निर्मुक्त व्यक्तियों को ऐसी चीज़ों का सदा स्मरण रहता है और बाल्यकाल में तो रजतम बच्चों में होता ही नहीं है, तो इसलिए ये इन चीज़ों का याद आना बाल्यावस्था में ही ज़्यादातर देखा जाता है, क्योंकि रजतम का आवरण जो है वही अतिक्रांत जाति के स्मरण में बाधक कहा गया है। इसका मतलब जो पहले की जाति है हमारी, उसके स्मरण में बाधा हमारी क्या उत्पन्न करते हैं, ये रज और तम का आवरण जो है यही उत्पन्न करते हैं। तो जाति स्मरण एक चीज़ है जिससे कि भी पुनर्जन्म सिद्ध होता है। अब बारहवां पॉइंट जो है वो थोड़ा सा थोड़ा डिफिकल्ट है समझने के लिए और थोड़ा इम्पॉसिबल सा भी लगता है, बट ये डिस्क्रिप्शन है आपको, ये प्रेत मंजरी में इसका डिस्क्रिप्शन आपको मिलता है। तो इसमें इन्होंने कहा है कि इस संसार से जो जीवात्मा चला गया है उसका पुनः इस लोक में आना परलोक तथा पुनर्जन्म की सत्ता को सिद्ध करता है। तो अब जो जीवात्मा चला गया है वो आता कैसे है वापस, पहले तो यही बहुत मतलब सोचने वाली बात हो जाती है। तो यहाँ पर प्रेत मंजरी में ऐसा डिस्क्रिप्शन आपको मिलता है कि आयु के समाप्त होने पर यमराज के पुरुषों के द्वारा जीवात्मा को तुरंत ही यमराज के पास लेकर जाया जाता है, ठीक है। और फिर यमदूत चित्रगुप्त से पूछते हैं कि ये वही जीवात्मा है क्या कि जिसकी आयु समाप्त हो गई है, या ये कोई दूसरा ही है। तो चित्रगुप्त अगर स्वीकृति दे देते कि हाँ ये वही जीवात्मा है, तो उसी जीवात्मा को पुनः यमदूत यहाँ पृथ्वीलोक पर लाकर छोड़ देते हैं। और फिर जो श्राद्धादि कर्म हम करते हैं बारह दिनों के लिए, तेरह दिनों के लिए, जैसे भी हमारा ये होता है हमारी जो कल्चर के हिसाब से, तो इस टाइम पे जो है वो शरीर जो हमारा होता है वो पिंडों के द्वारा निर्मित होता है, पिंड बनाए जाते हैं जो उनके द्वारा निर्मित होता है, और उसी में जीवात्मा को लाकर छोड़ देते हैं। और उसके बाद बारह दिन होने के बाद फिर से जीवात्मा जो है वो यमपुरी के लिए प्रस्थान कर देता है और एक वर्ष में यमपुरी को प्राप्त करता है। इसलिए फिर वार्षिक श्राद्ध भी किया जाता है। तो ये ऐसा वर्णन सब प्रेत मंजरी में पाया जाता है। अब अगर किसी की आयु समाप्त नहीं हुई है और ऐसे अगर आ, किसी जीवात्मा को अगर यमदूत ले जाते हैं तो फिर आ, उस वक्त क्या होता है, तो फिर अगर ऐसे भूल से अगर ऐसे यमदूत किसी को ले जाते हैं तो चित्रगुप्त कह देता है कि ये वो व्यक्ति नहीं है, तो तब यमदूत जो है वो जीवात्मा को वापस लाकर उसी शरीर में छोड़ देते हैं जिससे कि वो उसको ले गए थे, और फिर मनुष्य जीवित हो जाता है। तो ऐसे कहा गया है कि ऐसा वर्णन आपको प्रेत मंजरी में मिलता है, बट ये एक्चुअली कितनों ने देखा है, कितने इसमें होता है, या पहले कभी मतलब लोग देख पाते होंगे जिनको दिव्य दृष्टि प्राप्त हुई है, या जो साधक लोग होते थे वो कभी देख पाते होंगे, पर हमको तो ये सब अभी देखना मुश्किल ही है। जस्ट एक लिखने के लिए और बारहवां उदाहरण जो लिखने के लिए लिखना है आप ये यहाँ पर लिख सकते हैं, पर ज़रूर मेंशन कीजिए कि ये डिस्क्रिप्शन जो है ये प्रेत मंजरी में ही मिलता है। अब लास्ट उदाहरण यहाँ पर दिया है कि दो व्यक्तियों को देखने पर एक को प्रिय और दूसरे को अप्रिय समझना। तो ऐसा होता है ना हमारे साथ भी कभी-कभी कि हम किसी को देखते हैं तो अकारण ही किसी के साथ हम, हमें उनके साथ समय बिताना या उनको देखकर ही हमें अच्छा लगता है, और किसी किसी को देखकर इतना गुस्सा आता है कि क्या बताएं। तो उनके साथ हमारा कोई मतलब कनेक्शन भी नहीं रहता है पहले का, हम ना उनकी हमारी कोई जान पहचान होती है ना कभी कोई व्यवहार ही हुआ रहता है, पर फिर भी देखने से हमें किसी के प्रति हमें लगाव हो जाता है और किसी के प्रति हमें बहुत द्वेष हो जाता है। तो ये सब भी इसलिए होता है, ऐसा मानते हैं कि पुनर्जन्म, पूर्व जन्म में जिसके साथ हमारा जैसा रिलेशन रहा होगा, जिसके साथ हमें प्रेम रहा होगा या देखने से लगाव रहा होगा, तो इस जन्म में उसको देखने से हमें फिर से वही लगाव हो जाता है, और जिसके साथ पूर्व जन्म में हमें द्वेष रहा होगा तो उसको इस जन्म में दोबारा देखने से हमें उसके साथ फिर से द्वेष हो जाता है। तो इस तरह से इन्होंने तेरह उदाहरणों से अनुमान प्रत्यक्ष प्रमाण की सिद्धि की है। तो अब हम अनुमान प्रमाण से पुनर्जन्म की सिद्धि देखते हैं। तो अब यहाँ पर बताया कि इसी प्रत्यक्ष ज्ञान के आधार पर हम अनुमान करते हैं और पूर्व शरीर से किया गया जो हमारा अनुबंधिक कृत कर्म होता है या जिसे हम दैव कहते हैं या भाग्य कहते हैं, वह अपरिहार्य होता है और अविनाशी होता है। अपरिहार्य यानी इनेविटेबल है और अविनाशी है। ऐसे कर्म का फल वो है जो हमें इस जन्म में भोगना पड़ रहा है और इस शरीर से जो भी हम अनुबंधिक कर्म करेंगे उसका फल हमें अगले जन्म में भोगना पड़ेगा। अब ये अनुबंधिक कर्म क्या है? तो अनुबंध किसे कहते हैं? अनुबंध होता है संबंध या फिर रिलेशन, और अनुबंधिक होता है इसी, इसका मतलब होता है संबंधित या फिर रिलेशनल या रिलेटेड। तो जैसे फल से बीज का अनुमान और बीज से फल का अनुमान हो गया, तो ये रिलेटिव चीज़ें हैं, रिलेशनल है। तो पूर्व जन्म में जो भी कर्म हमने किए होंगे उसका जन्म हम, उसका फल हम इस जन्म में भोग रहे हैं, और जो कर्म हम इस शरीर से इस जन्म में करेंगे तो उसका फल हमें अगले जन्म में भोगना पड़ेगा, इसलिए इसको अनुबंधिक कर्म कहा गया है। तो कर्म भी दो प्रकार के होते हैं, एक सामान्य कर्म होता है, एक अनुबंधिक कर्म होता है। तो सामान्य कर्म जो होता है उसका फल हम जीवितावस्था में ही प्रतिदिन भोग लेते हैं। तो जो सामान्य कर्म हम करते हैं उसका फल हम रोज़ का रोज़ भोग लेते हैं। लेकिन जो अनुबंधिक कर्म होता है वो संचित होता है, वो जमा होता है और इसे ही हम भाग्य कहते हैं। तो इसी कर्म के आधार पर हमारा पुनर्जन्म होता है। आ, सभी शुभ अशुभ अनुबंधिक कर्म जो होते हैं उनका फल हमें भोगना ही पड़ता है और इसलिए इसे अविनाशी कहते हैं। तो जैसा कर्म हम इस जन्म में करेंगे उसी के अनुसार डिसाइड होता है कि अगला जन्म हमारा कैसा होगा। तो आत्मा उसी के अनुसार, उसी कर्मानुबंध के अनुसार ही आत्मा काया प्रवेश करती है। तो इस प्रकार अनुमान से परलोक और पुनर्जन्म दो, दोनों ही सिद्ध हो जाते हैं। और दोनों को सिद्ध करने के लिए इन्होंने दो उदाहरण इस्तेमाल किए हैं, जैसे कि फल को देखकर पूर्व अतीत बीज का अनुमान होना। जैसे आ, हम फल को देखकर कि इसका बीज कैसा होगा ये अनुमान करते हैं, वैसे ही उत्तम या अधम कुल में जन्म देकर हम पूर्व जन्म में शुभ कर्म किए होंगे या अशुभ कर्म किए होंगे इसका अनुमान हम लगा सकते हैं। शुभ कर्म किए होंगे तो इसलिए अच्छे कुल में जन्म हुआ है, और अशुभ कर्म किए होंगे तो इसलिए नी, नीच कुल में जन्म हुआ है। और वैसे ही बीज को देखकर जैसे कि भविष्य में होने वाले फल का अनुमान, तो अभी आपके पास बीज है तो अगला फल इसका कैसा होगा इसका अनुमान भी आप कर सकते हैं। तो वैसे ही इसी शरीर में जब हम शुभ अशुभ कर्म करते हैं तो भविष्य में उसका हमारा पुनर्जन्म हमारा किस तरह का होगा उसका हम अनुमान कर कर सकते हैं। अगर इस जन्म में हम शुभ कर्म करेंगे तो अगले जन्म में हमारा अच्छे कुल में जन्म जन्म होगा, और इस जन्म में अगर हम अशुभ कर्म करेंगे तो अगले जन्म में हमारा निम्न कुल में जन्म होगा। तो इसका अनुमान हम लगा सकते हैं। अब इसके बाद आते ही युक्ति प्रमाण से पुनर्जन्म की सिद्धि। तो यहाँ पर बताया कि छह धातुओं के समुदाय से गर्भ की उत्पत्ति होती है, यानी पंचमहाभूत और आत्मा इनके संयोग से ही गर्भ की उत्पत्ति होती है। तो यहाँ पे कर्ता और करण इनका संयोग से ही जो गर्भ उत्पत्ति की क्रिया है वो होती है। तो यहाँ पे कर्ता और करण इनका संयोग इम्पॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आत्मा जो है वो कर्ता होता है, तो ये हम अगले स्लाइड में देखेंगे इसका स्पष्टीकरण। तो किए हुए कर्म का ही फल होता है, जो कर्म ना किया गया है उसका फल नहीं होता। तो जो भी कर्म हम करते हैं उसका फल ही होता है, जो कर्म हमने किया ही नहीं है तो उसका फल नहीं होता है। और बिना बीज के अंकुर की उत्पत्ति नहीं होती, कर्म के अनुसार ही फल होता है, और दूसरे बीज से दूसरे अंकुर की उत्पत्ति भी नहीं होती। तो ये सब नोन फैक्ट्स हैं कि बिना बीज के अंकुर की उत्पत्ति तो होगी नहीं, if there is no seed there won't be any growth. और कर्म के अनुसार फल होता है, जैसा आप कर्म करेंगे उसी के अनुसार ही फल आपको मिलेगा। और दूसरे बीज से दूसरे अंकुर की उत्पत्ति नहीं होगी होती। इसका मतलब जिस तरह का कर्म करोगे, खराब कर्म करोगे तो अच्छा फल नहीं मिलेगा, अच्छा कर्म करोगे तो खराब फल नहीं मिलेगा। तो जिस जो बीज है उससे उसी फल की उत्पत्ति होती है, किसी दूसरे फल की उत्पत्ति नहीं होती। तो अब गर्भ की उत्पत्ति में आ, क्या होता है, पांच भौतिक शुक्र और शोणित मिलते हैं और उनके साथ जब जीवात्मा मिलता है तब गर्भ की उत्पत्ति होती है। तो यहाँ पर शुक्र और शोणित का संयोग होता है और उसमें अपने पूर्वकृत कर्म के अनुसार जीवात्मा उसमें प्रवेश करता है, तो उससे फिर गर्भ की उत्पत्ति होती है। तो गर्भ की उत्पत्ति में आत्मा ही करता है, जैसा मैंने पहले कहा था, और वह पूर्व जन्म के कर्मों के आधार पर ऊंचे नीचे योनियों में गमन करता रहता है। तो पूर्व जन्म के शरीर के कर्मों के आधार पर हमारे इस जन्म में कौन सा शरीर हम धारण करेंगे वह डिसाइड होता है। तो इस तरह से गर्भ की उत्पत्ति यहाँ पर बताई गई है। आ जाता है कभी कभी टू मार्क्स के लिए या फिर एम सी क्यूज़ के लिए भी कि इसमें गर्भोत्पत्ति में आत्माकरण है या करता है, तो आत्मा करता है। तो फिर इसके बाद दिया है इन्होंने धर्म साधनों में हमें सावधान रहना है। तो चार तरह के आश्रम बताए गए हैं। उसमें पहला है ब्रह्मचर्य आश्रम, फिर आता है गृहस्थाश्रम, फिर आता है वानप्रस्थाश्रम और लास्ट में आता है संन्यासाश्रम। तो ये चारों तरह के आश्रमों में क्या क्या किया जाता है तो वो इसके अगले स्लाइड में बताया गया है। तो अभी देखिए ब्रह्मचर्याश्रम आश्रम में आपसे क्या अपेक्षित है। आपसे गुरु सेवा अपेक्षित है, वेदाध्ययन अपेक्षित है और व्रतचर्या अपेक्षित है। तो ये सब आपने ब्रह्मचर्याश्रम में करना है। इसके बाद आता है गृहस्थाश्रम। तो इसमें विवाह कर्म आता है, फिर संतानोत्पत्ति आती है, नौकरों का भरण पोषण आता है, आपके अंडर जो कोई भी काम करता हो, जिनके आप केयर टेकर्स हो तो उनका भरण पोषण आता है। इसके बाद अतिथियों की सेवा आती है।
दान धर्म करना आता है और अनभिद्या यानी दूसरों का धन लेने की अनिच्छा, दूसरों का धन हड़पने की इच्छा नहीं करनी है, ये सब इसमें आता है। गृहस्थाश्रम में ये सब पालन करना है हमें। इसके बाद आता है वानप्रस्थाश्रम। तो वानप्रस्थाश्रम में तपस्या आपको करनी है, दूसरे व्यक्ति में दोषारोपण नहीं करना है, कष्ट ना देने वाले शारीरिक, वाचिक और मानसिक कर्म करने हैं किसी और को जिससे कि कष्ट ना हो, तो आ, किसी तरह का भी कष्ट ना हो, तो ऐसे कर्म इस आश्रम में आपको करने हैं। और लास्ट में आता है संन्यास आश्रम। तो इसमें आपको देह, इंद्रिय, मन, इनके अर्थ और बुद्धि और अपनी आत्मा, इन सभी की परीक्षा करनी है कि अभी तक आपने क्या किया है, ये आपको कहाँ पर इनको लगाना है अभी। तो अल्टीमेट गोल यानी मोक्ष प्राप्ति, तो इसलिए इनमें आपको इन सबको लगाना है और मन को समाधि में लगाने का प्रयत्न आपको इस आश्रम में करना है। तो ये चार आश्रमों में आपने क्या क्या करना है वो यहाँ पर बताया है। तो अन्य इसी तरह के जो कार्य है जो सज्जन पुरुषों ने बताए हुए हैं, जो स्वर्ग देने वाले हैं और जो आपकी वृत्ति की पुष्टि करने वाले हैं, आपकी वृत्ति को अच्छा करने वाले हैं, तो ऐसे सारे सभी कर्मों को विचारपूर्वक करना है और इससे आपको इस संसार में यश मिलेगा और मरने पर आपको स्वर्ग की प्राप्ति होगी, ऐसा इन्होंने यहाँ पर बताया है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये नोट्स किसी काम में आए होंगे। काफ़ी लेंथी चैप्टर है और कई सारी चीज़ें इसमें अगर आपको इंटरेस्ट नहीं है तो काफ़ी बोरिंग सी भी लगती है कि ये सब आउटडेटेड सा लगता है, ये क्यों अभी सब पढ़ना पड़ रहा है हमें। लेकिन अगर आयुर्वेद को अच्छी तरह से पढ़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो इन चीज़ों का भी ध्यान आपको रखना पड़ेगा, क्योंकि ये सब जो हमारा आयुर्वेद शास्त्र जो है वो आस्तिक दर्शनों पर पूरी तरह से आधारित है। तो वो उससे उनसे ही अगर आप नहीं मानेंगे तो आप कितने अच्छे आयुर्वेद चिकित्सक हो पाएंगे, आप खुद ही सोचिए। तो आ, मैं उम्मीद करती हूँ थोड़ी हेल्प हुई तो होगी आपको इससे। और श्लोक इसमें जो है वो काफ़ी बीच बीच में जो है बड़े बड़े हैं, अगर छोटे श्लोक कम से कम आप लर्न कर पाते हैं तो ज़रूर कीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो होपफुली इसका तिस्रेषणीय अध्याय का लास्ट पार्ट होगा, इसको हम कवर कर लेंगे लास्ट एक वीडियो में। और मैं जल्दी ही मिलूंगी आपसे अगले वीडियो के साथ में। तब तक के लिए bye bye and take care.